नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि उत्तर प्रदेश पुलिस के पेपर को लेकर बहुत ज़्यादा हंगामा हो रहा है और उसी हंगामे को चलते हुए प्रशासन ने जो है सख्त निर्देश किए हैं कि एक अंतरिम समिति का गठन किया जा रहा है जो कि इस पेपर की खबर को जांच कर रहे हैं कि क्या बाकी में पेपर लीक हुआ है या नहीं हुआ है। ठीक है, अब इस पर जो है आपको कल तक जो है पूरा जानकारी मिल जाएगी, यानी कि कल दोपहर तक इसकी जानकारी मिल जाएगी कि इसमें क्या होना है, री एग्ज़ाम होना है या क्या होना है। तो इसलिए इस चीज़ को तो हम भी बहुत सीरियस ले रहे हैं, परंतु उसी बीच जो है जिन बच्चों के एग्ज़ाम हो चुके हैं और जो काफ़ी लंबे समय से दरोगा की तैयारी में भी लगे हुए थे और उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी भी कर रहे थे, तो उनके लिए कुछ एक और राहत की सांस दी है कि आयोग ने कुछ निर्देश दिए हैं कि क्या आपने थंबनेल देखकर पता चल, चल ही गया होगा आपको कि उत्तर प्रदेश में दरोगा वैकेंसी को लेकर बहुत बड़ा क्रेज होता है, जैसे कि उत्तर प्रदेश पुलिस की सिपाही भर्ती को लेकर क्रेज होता है और नौजवान जो होते हैं वो सभी अपने ग्लैमर का नौकरी देखना चाहते हैं और दरोगा एक ऐसी पोस्ट है जो ग्लैमर से भरी हुई है। ठीक है, तो उसी बीच जो है मैं आपको बताना चाहूँगा, जो बच्चे भी अभी तैयारी कर रहे हैं तो उनका एक प्रश्न है कि क्या अब भी फरवरी में ही Notification आएगा? तो जो ये पेपर लीक वाला सिस्टम चल रहा है, जो पेपर लीक की खबरें चल रही हैं, क्या इससे दरोगा Notification प्रभाव पड़ेगा, क्या इस पूरी भर्ती में प्रभाव पड़ेगा? तो इसी बीच जो है हम अपना नोटिस जो है आपके सामने लेकर आए हैं कि क्या है वह हमारा अपडेट। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश पुलिस दरोगा को लेकर जैसा आपको पता था कि पुलिस परीक्षा के बाद तुरंत छब्बीस सत्ताईस फरवरी को आपका एग्ज़ाम मतलब आपका Notification आने वाला था। किसका? दरोगा का। छब्बीस सत्ताईस को दरोगा का Notification आने वाला था और पदों की संख्या लगभग सैंतालीस सौ प्लस आ रही थी। परंतु अब क्या है कि अभी अगर आ, कल तक अगर इसके कोई फैसले नहीं हुए हैं, मान लीजिए अगर यह री एग्ज़ाम होता है, अगर री एग्ज़ाम होता है तो फिर ये मान लीजिए अभी UP POLICE का अगर री एग्ज़ाम होता है, अगर कांस्टेबल वाला अगर री एग्ज़ाम होता है बेटा, तो फिर ये जो Notification है चुनाव बाद आएगा। कब आएगा? चुनाव बाद आएगा। अगर ये Notification अगर री एग्ज़ाम नहीं होता है, अगर री एग्ज़ाम नहीं होता है और सरकार इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं होती है कि पेपर लीक हुआ है, ठीक है, और सरकार ने अगर इस पर कोई निर्देश नहीं दिए, जारी नहीं किए, तो फिर यह एग्ज़ाम, ये Notification जो है आपको मार्च पंद्रह मार्च तक देखने के लिए मिल जाएगा, पंद्रह मार्च तक आपको देखने मिल जाएगा। परंतु अभी तक का ये अपडेट है वो यही है कि छब्बीस से सत्ताईस फरवरी तक ही आपके आवेदन मांगे जा सकते हैं। परंतु देखिए अभी हालात देखकर ऐसा लग नहीं रहा कि छब्बीस सत्ताईस तारीख को आवेदन मांगे जाए, यानी कि इसका Notification रिलीज किया जाए। ठीक है, मगर फ़िलहाल में आप अभी से जो बच्चों का पेपर हो गया है और जिनको लगता है कि वो तैयारी करते रहें, क्योंकि देखिए जो काम हो रहा है दोस्त, आप सब लोग ट्वीट भी कर रहे हो और मैं आपकी पीड़ा को समझता हूँ, हमने भी यहाँ पे ट्वीट किए थे बहुत सारे, परंतु उस बीच में हमें ये भी याद रखना है कि आगामी वैकेंसी क्या है कि स्टूडेंट को चाहिए अपनी एक जॉब। ठीक है, तो सैंतालीस अड़तालीस सौ प्लस जो है वैकेंसियों का Notification है। ठीक है, अब देखिए क्या है कि एग्ज़ाम तिथि पहले जो निर्धारित की गई थी सितंबर की गई थी, अगर इस Notification में परिवर्तन किया जाता है तो ये जो डेट है वो नवंबर हो जाएगी, क्योंकि नवंबर में फिर जाकर आपका कहीं एग्ज़ाम होगा। ठीक है दोस्तों, इसके लिए जो बच्चे भी अभी तैयार हैं उनके लिए बता दूं कि आयु है इक्कीस वर्ष से अट्ठाईस वर्ष है, परंतु इसमें तीस तीन वर्ष की जो है आपकी छूट मिलेगी। तीन वर्ष की जो है आपको क्या मिलनी है, छूट मिलनी है जो कोविड नाइन्टीन वाला है। और फिर इसकी एज जो हो जाएगी वो आपकी कितनी हो जाएगी, जनरल की इकतीस वर्ष तक जो है मांगी जाएगी, क्योंकि सभी में जो है मांगी गई। अब देखिए क्या आता है यहाँ पर, स्नातक इसमें योग्यता होती है। ऊंचाई की अगर हम बात करें तो ऊंचाई जो है एक अड़सठ सेंटीमीटर है जनरल कैटेगरी में, और जो S C S T category है उनकी कितनी है, एक साठ है। वहीं पर महिलाओं की कितनी है, एक बावन सेंटीमीटर, और एस सी एस टी महिलाओं की कितनी है, एक सौ सैंतालीस। ठीक है, वहीं पर अगर चयन प्रक्रिया बात करें तो उत्तर प्रदेश जो है चयन प्रक्रिया को लेकर बहुत ही बढ़िया एग्जाम है, यानी कि सभी जितने भी उत्तर प्रदेश में आपके जितने भी पूरे भारत में अगर एसआई की वैकेंसी होती है, सबसे सरल जो है वह उत्तर प्रदेश में दरोगा बनना है, क्योंकि उसमें प्रक्रिया जो होती है बड़ी सरल होती है। यानी कि पहला तो एग्ज़ाम होगा और वो भी कैसा होगा, सीबीटी एग्ज़ाम होता है, यानी कंप्यूटर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, और उसके बाद में PST या PET आपका होता है, यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट। इसमें मैं बता दूं आपको कि यहाँ पर जो रनिंग होती है मेल कैंडिडेट के लिए, तो वो रनिंग होती है दोस्तों चार पॉइंट आठ किलोमीटर होती है, और कितने मिनट में होती है ये आप सबको पता है कि कितने मिनट में होती है, चौबीस अट्ठाईस मिनट में होती है। कितने में होती है, अट्ठाईस मिनट में होती है बेटा। ठीक है, वहीं पर अगर हम फीमेल की बात करें, यहाँ पर फीमेल की अगर बात करें तो आपकी दो पॉइंट चार किलोमीटर जो रेस होती है वो कितने में होती है बेटा, वो आपकी होती है सोलह मिनट में। कितने में होती है, सोलह मिनट में ये आपकी जो होती है। तो ये था आपका फिजिकल जो इसमें होना था। उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल होता है जो कि बहुत ही नॉर्मल इसमें होता है, और उसके बाद आपका आ जाता है फाइनल रिजल्ट। कभी इसमें पीछे देखा गया था दो हज़ार सत्रह वाली भर्ती में इसको देखा गया था कि इसमें प्री और मेंस दो एग्जाम हुए थे, परंतु अब क्या है कि इसमें एक ही एग्जाम होता है और वो भी कितने नंबर का होता है, वो भी चार सौ अंक का होता है। और एक और अच्छी बात होती है इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। अगर हम सिलेबस की बात करें तो हिंदी है, चालीस प्रश्न आते हैं और ये सौ अंक के होते हैं। कितने अंक के, सौ अंक के। मैथ जो है ये भी चालीस अंक के होते हैं और ये भी कितने का है, सौ अंक का है। ठीक है, तर्क शक्ति अगर हम बात करें तो चालीस की और ये भी कितने अंक के हैं, सौ अंक के हैं। अगर जीएस और मूल विधि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है, क्या है, मूल विधि। ठीक है, और कितने होते हैं, ये भी सौ अंक के होते हैं। जैसे कि उत्तर प्रदेश पुलिस में भी मूल विधि के जो है बारह से तेरह क्वेश्चन देखने को मिले थे। कितने देखने को मिले थे, बारह से तेरह क्वेश्चन जो है मूल विधि के देखने को मिले थे उत्तर प्रदेश सिपाही भर्ती में भी। प्रत्येक सेट में जो चार पालियों में पेपर हुआ था उसमें सब में देखने को मिले थे। ठीक है दोस्तों, इसमें एक सबसे बड़ी बात ये होती है निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। ठीक है, एक सौ सोलह एक सौ साठ क्वेश्चन होते हैं, चार सौ अंक के होते हैं। ठीक है, एक बात और इसमें यहाँ पर याद रखनी है, यहाँ पर पहले जो मांगा गया था दो हज़ार सत्रह वाली वैकेंसी में प्रत्येक सब्जेक्ट में जो है प्रत्येक सब्जेक्ट में जो है पचास प्रतिशत क्वालिफाई होना चाहिए था, परंतु पिछली जो भर्ती हुई थी लगभग नौ हज़ार वैकेंसी जो आपके आई थी, पचानवे सौ वैकेंसी जो आई थी, उन वैकेंसी में इसका पैंतीस प्रतिशत कर दिया था कि प्रत्येक सब्जेक्ट में पैंतीस प्रतिशत होना चाहिए और ओवरऑल जो है पचास प्रतिशत होना चाहिए क्वालिफाई के लिए। ठीक है, कोई व्यक्ति अगर प्रत्येक विषय में पैंतीस प्रतिशत पास करता है और ओवरऑल अगर पचास प्रतिशत पास नहीं करता तो उसको कट ऑफ से पहले ही उसे बाहर कर दिया जाता है। ठीक है, और बच्चे अगर कट ऑफ से बाहर होते हैं तो ये कट ऑफ से पहले ही बाहर कर दिए जाते हैं। तो ये तो है इसका सिलेक्शन प्रोसेस। परंतु अब बात आती है, चिंता की बात यह है कि क्या आपका री एग्ज़ाम होगा। देखिए इसके लिए एक आंतरिक कमेटी जो है बन गई है और वो इसकी बहुत अच्छे से गहनता से जांच कर रही है उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल भर्ती की, ठीक है। और वहाँ पर जो है कुछ साक्ष्यों को जो है यानी कि भर्ती बोर्ड ने जो है नकारा है कि ये जो है एडिट करके ऐसा काम किया जा रहा है। परंतु देखिए ये तो आपको सबको पता है देश भर में जो है बड़े स्तर पर जो है ये आपका हो रहा है। देखिए ऐसा होता है जैसे आर ओ ए आर ओ का पेपर हुआ था लीक, तो वो तो बच्चों को सबको शाम तक पता चला था कि आर ओ ए आर ओ का हुआ था, परंतु इस पेपर की तो आपका माहौल ख़राब हो गया था पेपर से पहले ही, समझ गए नहीं। परंतु इसके बारे में अभी कुछ कहना मतलब नगण्य है, क्योंकि देखिए शासन प्रशासन की बात है, अपने स्तर से जो भी बात की जाएगी उसमें बात होगी और बहुत सारे लोग जो है इसमें आ, मतलब आंदोलन जारी रख रहे हैं, क्योंकि हम तो इतने आ, मतलब उच्च लेवल में नहीं आते अभी, जो कि हम भी आ, बिल्कुल सामने से आए, परंतु हमने भी फिर भी कोशिश करी कि आप लोगों के साथ जो है एकजुट होकर काम चल करें। और उसी बीच में देखिए अगर री एग्ज़ाम होता है तो वो अच्छी बात है। क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों एक बात है, अगर किसी बच्चे को, अगर एक बच्चे को भी पेपर मिला है, अगर एक ही बच्चे को अगर पेपर मिल गया है तो उससे नुकसान तो पढ़ने वाले का है, कहीं ना कहीं पढ़ने वाले का नुकसान है। क्यों भाई? एक बच्चा तो यह है कि पढ़ लिख कर जो है बहुत अच्छे तरीके से एक सौ दस या एक सौ पंद्रह क्वेश्चन कर सकता है, परंतु जो बच्चा पढ़ जो बच्चा पढ़ा नहीं और उसको पेपर मिल जाए तो वो तो एक तो तीस यूँ ही ले आएगा, तो फिर तो बच्चों का पढ़ाई से मन वैसे ही हट जाएगा। फिर तो ऐसा हुआ कि पढ़ाई का तो कोई मकसद ही नहीं हुआ, समझ गए नहीं। देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा, हमारे जो एजुकेशन में है, एजुकेशन सिस्टम में जो है दो चीज़ों की कमी है। हमारे यहाँ जो एजुकेशन सिस्टम में दो चीज़ों की कमी है, तो एक तो एक एजुकेशन की और दूसरी सिस्टम की। मेरी बात समझ पा रहे हो? एजुकेशन सिस्टम में दो चीज़ों की कमी है, एक तो एजुकेशन की और दूसरी सिस्टम की। यानी क्या है कि मतलब एजुकेशन भी उच्च कोटि का नहीं है और सिस्टम भी उच्च कोटि का शायद हमें लगता है कि नहीं है, क्योंकि जब व्यवस्था पूरी तरीके से नहीं बन सकती तो सिस्टम में भी थोड़ी बहुत तो इसमें हुई है, क्योंकि बिना आग के तो धुआँ नहीं निकलता है, ये बात तो आपको ही पता है। परंतु फिर भी आपको देखना होगा कि हम इसी बीच में जब ये है कि बच्चा क्या करेगा, गरीब बच्चा क्या कर सकता है, रोड पर तो आ नहीं सकता, क्योंकि रोड पर भी आएगा तो गरीब ही दला जाएगा। इस बीच में मैं आपको बताता हूँ हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग मेहनत कर सकते हैं, केवल क्या कर सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं। अमीर लोगों के सामने हम क्या कर सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं। वो लोग तो पेपर भी ले सकते हैं, परंतु हम तो वो भी नहीं ले सकते, ठीक है बच्चा। इसलिए फिलहाल में जो भी बच्चे ऐसे लगते थे कि मुझे पता है कि आपके कमेंट्स जो आएंगे वो आएंगे उल्टे सीधे, आप कहोगे कि आपको विज्ञापन पड़ी, परंतु ये बच्चे जो कल मैं लाइव क्लास में आया था तो बहुत सारे बच्चों ने जो है क्वेश्चन पूछा था कि सर दरोगा की भर्ती कब आएगी, एक वीडियो बना दें प्लीज़। तो वो मैंने वीडियो इस वजह से बनाई है कि आपको थोड़ा सा पता चल जाए सिलेबस का भी। एज को लेकर भी कुछ बच्चे ओवर एज हो रहे थे, परंतु उनको तीन वर्ष का आरक्षण मिलेगा, इस चीज़ को लेकर ही मैंने आपको वीडियो बनाया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों आप इसमें भी थोड़ा सा तैयारी करते रहो, क्योंकि जिन बच्चों ने दरोगा का सॉरी उत्तर प्रदेश पुलिस का पेपर दिया है, क्या वो S S C G D का पेपर देने नहीं जा रहे जा रहे हैं ना, वो भी एस एस सी का पेपर देने जा रहे हैं और वो अपना एग्जाम भी दे रहे हैं। तो ऐसे ही अगर आप जो काम करने के वो भी करो, परंतु अपनी तैयारी भी करो। ऐसा भी नहीं कर सकते तुम कि सारी चीज़ों के सामने जो है अपनी तैयारी छोड़कर बैठ जाओगे, ठीक है बच्चा, क्योंकि उसमें नुकसान आप ही का है, ठीक है। तो चलिए आप अपनी तैयारी पर थोड़ा बहुत ध्यान रखेंगे। अगर कोई और अपडेट आता है किसी भी चीज़ से तो हम आपको जरूर अवगत कराएंगे। तो मिलते हैं नए अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।